हे गाइस, कैसे हो आप सब। तो आज हम बनाएंगे फ्लेवर मखाना, जो हम बाहर से परचेज़ करके खाते हैं बहुत और सबको बहुत पसंद आता है। मखाना जिसे हम फॉक्स नट्स भी कहते हैं। मखाना एक बहुत ही हेल्दी इंग्रेडिएंट है। आप मखानों से कोई भी फ्लेवर्स बना सकते हैं। तो आज हम बनाएंगे salt and black pepper flavour makhana. तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले इस वीडियो का शाउट आउट जाता है निशा भक्ति चैनल, पलक बंसल, ध्रुवी गोयल। अगर आपको भी शाउट आउट चाहिए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर प्यारा सा कमेंट कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो लेट्स बिगिन। उसके लिए एक कढ़ाई या पैन ले ले और दो कप मखाने डाल ले और लो फ्लेम पर रोस्ट कर ले। जब हमारे मखाने रोस्ट हो जाए तो उसे कैसे चेक करें? एक मखाना ले हाथ में और क्रश करके देख ले। ये देखिए हमारा मखाना क्रंची हो गया है। इसका मतलब हमारे मखाने रोस्ट हो चुके हैं। तो बस रोस्टेड मखाने को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और फिर उसी कढ़ाई में डालेंगे वन टेबलस्पून देसी घी और फिर डालेंगे ब्लैक पेपर, फिर डालेंगे काला नमक, उसके बाद डालेंगे नमक और फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब अच्छे से मिक्स हो जाए फिर डालेंगे अपने रोस्टेड मखाना और फिर अब इन सब चीज़ों को अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होगा, इससे अच्छे से मखाने पर सॉल्ट, ब्लैक पेपर, काला नमक अच्छे से कोट हो जाएगा जैसे बाज़ार में मिलते हैं। बस इसी के तैयार हो चुके हैं हमारे salt and black pepper flavoured makhana. इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो देखा आपने कितना आसान था इसे बनाना। तो आपको जब भी मन करे कुछ हेल्दी सा स्नैक खाने का तो ज़रूर ट्राई करें इस salt and black pepper flavoured मखाने को। तो अगर आपको आज की हेल्दी और यमी रेसिपी पसंद आई हो तो like, subscribe and share our channel and hit the bell icon for the latest updates. Must try this and don't forget to subscribe guys.